आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का। आपका प्रश्न उदाहरण देते हुए भर्जन एवं निस्तापन में अंतर बताइए। ठीक है, तो आइए हम अपने प्रश्न के उत्तर को देखते हैं। तो जो हमारा भर्जन तथा निस्तापन होता है, कुछ जो है उनमें अंतर देखने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक सारणी बना लेते हैं, जिसमें एक ओर हम अपने भर्जन को लिखेंगे तथा दूसरी ओर जो है हम उसमें अपने निस्तापन को लिखेंगे। ठीक है, जिसके द्वारा जो है हम यहाँ पर अपने दोनों में है अंतरों को स्पष्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारी सारणी बन गई। इसमें हमने यहाँ पर लिख लिया भर्जन तथा यहाँ पर लिख लेते हैं हम निस्तापन। ठीक है, तो ये जो भर्जन की प्रक्रिया है ये कुछ इस प्रकार से परिभाषित होती है कि वायु की उपस्थिति में, ठीक है, इसके गलनांक से कम ताप पर गर्म करना, यानी किसी पदार्थ को वायु की अनुपस्थिति में उसके गलनांक से कम ताप पर गर्म करना भर्जन कहलाता है। ठीक है, तो आइए इसको हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि किसी धातु को धातु को वायु की उपस्थिति में, वायु की उपस्थिति में उसके गलनांक से नीचे गर्म करने की प्रक्रिया, उसके गलनांक से नीचे गर्म करने की प्रक्रिया भर्जन कहलाती है। ठीक है ना, गर्म करने की प्रक्रिया भर्जन कहलाती है। ठीक है, जबकि ये जो हमारा निस्तापन होता है ये वायु की अनुपस्थिति में अथवा कहें हम सीमित मात्रा में धातु को उसके गलनांक से कम ताप पर गर्म करने की प्रक्रिया जो होती है वह निस्तापन होती है। अर्थात भर्जन और निस्तापन में अंतर क्या होता है कि जो ये निस्तापन की प्रक्रिया होती है वह वायु की अनुपस्थिति या हम कहें बहुत सीमित मात्रा में होती है, जबकि जो भर्जन की प्रक्रिया होती है इसमें वायु की उपस्थिति होती है, यानी कि ऑक्सीजन जो है प्रचुर मात्रा में उपस्थित होता है। ठीक है, तो निस्तापन को लिख लेते हैं कि किसी धातु को किसी धातु को वायु की अनुपस्थिति में अनुपस्थिति या हम कहें सीमित मात्रा में सीमित मात्रा में उसके गलनांक से नीचे के ताप पर गर्म करने पर, ठीक है ना, उसके गलनांक से नीचे गर्म करने को नीचे के ताप पर, ठीक है ना, नीचे के ताप पर ताप पर गर्म करने की प्रक्रिया, गर्म करने की प्रक्रिया निस्तापन कहलाती है। ठीक है, निस्तापन कहलाती है। ठीक है, तो ये जो हमारी निस्तापन प्रक्रिया है इस प्रकार से परिभाषित है, नीचे गर्म, ठीक है ना, नीचे ताप पर, यहाँ पर भी हम लिख लेते हैं नीचे के ताप पर गर्म करने की प्रक्रिया जो है वह भर्जन कहलाती है। ठीक है, तो अब जैसे कि इसमें क्या रहा था, उदाहरण देते हुए इसको अंतर को स्पष्ट करना है, तो हमने इनकी परिभाषा को तो लिख लिया। अब जैसे कि उदाहरण के लिए देखें, जो हमारे सल्फाइड अयस्क होते हैं उनकी जो है उनमें जो है हम भर्जन का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो सल्फाइड अयस्कों में, ठीक है, यानी कि सल्फाइड अयस्क जो है वे भर्जन के लिए प्रयुक्त होते हैं। ठीक है, सल्फाइड अयस्कों में। जबकि ये जो हमारी निस्तापन की प्रक्रिया होती है ये सामान्यतः कार्बोनेट अयस्कों में प्रयुक्त होती है। ठीक है, सामान्यतया सामान्यतया, ठीक है, तया कार्बोनेट अयस्कों में, कार्बोनेट अयस्कों में प्रयुक्त होती है, प्रयुक्त होती है। ठीक है ना, तो इस प्रकार से ये हमारा प्रश्न का उत्तर पूर्ण होता है। आशा करता हूँ आप सभी को उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।